दोस्तों, Stock market में लगातार करेक्शन देखने को मिल रही है और जब भी Stock market में करेक्शन आती है तो एक सवाल ये मेरे पास काफ़ी कॉमनली पूछा जाता है और आजकल दो चार दिन से लगभग बहुत सारी वीडियोस पे ये सवाल पूछा जा रहा है कि क्या ये सही समय है invest करने का, किन mutual funds में invest किया जाए, किन कंपनीज में invest किया जाए। तो दोस्तों, इस टॉपिक पे मैं कई बार आपको अवेयर कर चुका हूं, पहले वार्न कर चुका हूं। आप पिछले छः सात महीने से अगर देखेंगे मैं लगातार इस बारे में बात कर रहा हूं कि आपको invest अगर करना है डिप्स पे तो कैसे करना है। अब दोस्तों, सबसे बड़ी दिक्कत यहां पर क्या आ रही है कि जितने भी नए इन्वेस्टर्स अभी मार्केट में हैं उनको एक गलतफहमी उनके दिमाग में डाली जा रही है कि आप एक समझदार इन्वेस्टर तभी बनेंगे जब मार्केट कुछ भी करेक्ट होती है, एक परसेंट भी करेक्ट होती है और आप वहां पर invest करेंगे। आपको वॉरेन बफे के अच्छे अच्छे कोट्स बताए जाते हैं और उसके हिसाब से आपको ये समझाया जा रहा है कि मार्केट थोड़ा बहुत भी करेक्ट होता है तो तभी आपको invest करना है। लेकिन ये जितने भी लोग आपको ये बात बता रहे हैं वो आपको एक चीज़ नहीं याद दिलाते कि आपके पास जो कैपिटल है वो बहुत ज़्यादा लिमिटेड है। एक जो रिटेल इन्वेस्टर है, मैं कई बार ये चीज़ आपको बोल चुका हूं कि आपके पास जो स्केर्स में है सबसे चीज़ वो आपकी कैपिटल है। बहुत ही लिमिटेड कैपिटल लेकर रिटेल इन्वेस्टर्स बैठे हैं, तो आपको उस कैपिटल को बहुत ही ज़्यादा समझदारी से invest करना है। और अगर आप देखेंगे अक्टूबर में आखिरी बार जब मार्केट अट्ठारह छह सौ गई थी, अपने ऑल टाइम हाई पे गई थी, उसके बाद अब देखते ही देखते लगभग सात महीने हो चुके हैं और Stock market ने अपना ऑल टाइम हाई दोबारा से नहीं छुआ है। और आपको अट्ठारह छह सौ से जैसे ही मार्केट नीचे आने लगी थी आपको बोले जाने लगा था कि आपको अब बाय the dip करना है, और मार्केट अट्ठारह छह सौ से अट्ठारह आई थी तब भी आपको बोला गया कि आप invest करो, अट्ठारह से सत्रह पाँच सौ आई तब भी आपको बोला गया आप invest करो। तो इन्वेस्टर्स के पास, जिनके पास लिमिटेड कैपिटल है, जब मार्केट अट्ठारह छह सौ से सत्रह पाँच सौ चार सौ तक भी आई होगी तभी आपके पास ऑलमोस्ट सारी कैपिटल खत्म हो गई थी, क्योंकि आप छोटा छोटा जब करेक्शन हो रही थी उसमें भी invest कर रहे थे। लेकिन दोस्तों, आपको अगर सही में करेक्शन का फायदा उठाना है, मार्केट क्रैश का फायदा उठाना है, तो वो तभी आप उठा पाओगे जब मार्केट एक बहुत अच्छी करेक्शन दिखाती है। अभी इंडिया की मार्केट में तो कुछ भी करेक्शन नहीं आया है, दस बारह परसेंट का करेक्शन आया है। आप नैस्डैक देखिए, आप यूएस की मार्केट देखिए, वहां पर बीस से पच्चीस परसेंट का करेक्शन आ चुका है। अगर ऐसी ही सिचुएशन इंडिया में भी होती है आने वाले टाइम में, और ऐसा अगर होता है तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। अगर ऐसी सिचुएशन इंडिया में होती है तब पैसा लगाने का फायदा है। मार्केट पाँच सात दस परसेंट गिरती है, उसमें आप बहुत ज्यादा पैसा लगाकर बहुत अच्छी वेल्थ क्रिएट नहीं करोगे। जब मीनिंगफुल मार्केट करेक्शन होती है, बीस पच्चीस परसेंट तक करेक्शन देखने को मिलती है, उस टाइम पे जब आप भर भर के पैसा लगाओगे तब आपको असली मजा आएगा वेल्थ क्रिएशन का। तो इस चीज के लिए आपको यहां पर यह चीज ध्यान रखनी है कि हर बार मार्केट एक परसेंट डेढ़ परसेंट करेक्ट होता है तो आपको invest करने की जरूरत नहीं है।
दूसरी चीज दोस्तों जो यहां पर मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि देखिए मार्केट करेक्शन के दो रीजन होते हैं। एक फियर जब आता है, अननेसेसरी फियर आ जाता है मार्केट का इकोनॉमी में की वजह से, तो वहां पर मार्केट में करेक्शन होती है। और दूसरा, जब इकोनॉमी स्लो होने लगती है, इकोनॉमी क्लोज होने लगती है, इकोनॉमी स्लो हो जाती है, तब मार्केट करेक्शन होती है। वो दो तरीके होते हैं मार्केट करेक्ट होने के। तो जब फियरफुली मार्केट करेक्ट होती है तब अगर आप पैसा लगाते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन जब लॉजिकली मार्केट करेक्ट होती है, जब हम लोगों को भी पता होता है कि अब मार्केट करेक्ट होगी, और काफी टाइम से अगर आप अब Stock market की बात करेंगे, पिछले छह महीने से तो लोग ये बात कर रहे थे कि मार्केट करेक्ट क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि जो इकॉनमी है वो काफी स्लो हो चुकी है, लगातार इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, वर्ल्ड वाइड इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, क्रूड ऑयल के प्राइसेस आप देखेंगे ऑल टाइम हाई के आसपास चले गए हैं, रशिया यूक्रेन का जो वॉर चल रहा है पिछले दो महीने से, उसकी वजह से सप्लाई साइड में बहुत ज्यादा असर आ रहा है, उसकी वजह से वर्ल्ड इकोनॉमी स्लो हो रही है। लगातार अब इंटरेस्ट रेट भी बढ़ने लग गए हैं, उसकी वजह से भी इकोनॉमी में फर्क आ रहा है। तो ये कुछ रीजंस हैं जिसकी वजह से इकोनॉमी स्लो हो रही है और उसकी वजह से Stock market यहां पर करेक्ट हो रही है। अब देखो, ये तो कोई नहीं बता सकता कि Stock market कब तक करेक्ट होगी और कब से बढ़ना शुरू होगी, लेकिन अभी रिसेंट में जो मार्केट दिखा रही है करेक्शन, ये करेक्शन इतनी जल्दी बंद नहीं होगी। हो सकता है दो चार बार आपको मार्केट ऊपर भी जाए, जैसे अभी एक महीने पहले मार्केट 18,000 पे भी चली गई थी, तब मैंने आपको बोला था कि मार्केट 18,000 पे गई है, इकोनॉमी से कोई लेना देना नहीं है, इकोनॉमी में ऐसा कुछ नहीं हुआ कि मार्केट 18,000 पे जाए। तो वो चीज आपको याद रखनी है कि अभी आने वाले भी तीन चार छह महीने तक ऐसा कोई इंडिकेटर नहीं दिख रहा है कि Stock market अचानक से बीस हजार इक्कीस हजार पे पहुंच जाएगी। हो सकता है दो तीन परसेंट मार्केट यहां पर ऊपर जाए, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि मार्केट अचानक से उन्नीस बीस हजार तक पहुंच जाएगी निफ्टी। उस चीज का आपको ख्याल रखना है। तो बहुत ज्यादा जल्दबाजी में आपको इन्वेस्टमेंट करने की अभी भी जरूरत नहीं है। मैं दोबारा से आपको ये चीज बोल रहा हूं क्योंकि काफी सारे लोग कुछ स्टॉक स्पेसिफिक मुझसे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं और कुछ क्वेश्चंस mutual funds को लेकर पूछ रहे हैं कि क्या ये सही टाइम है। तो देखिए, अगर आपको कंफ्यूजन हो रही है तो ये स्ट्रेटेजी मैं हमेशा से देता आता हूं कि आप एक पॉइंट सेट कर लीजिए, जैसे जैसे वो पॉइंट्स आएंगे आप वहां पर एक छोटा छोटा लमसम mutual funds में कर दीजिए। और ऐसे ही स्टॉक स्पेसिफिक अगर आप जाते हैं तो आप भी अपने stock specific price range set कर लीजिए कि और उन प्राइसेस पे जब वो स्टॉक आता है तो आप छोटा छोटा इन्वेस्टमेंट कर लीजिए। लेकिन आपको सिर्फ इसलिए invest नहीं करना कि मार्केट एक डेढ़ परसेंट करेक्ट हो गई। जैसे निफ्टी की अगर हम बात करते हैं, अट्ठारह छह सौ से जब सत्रह पाँच सौ आई थी तो मैंने आपको बोला था दस परसेंट पैसा लगाइए। सत्रह पाँच सौ से जब अभी रिसेंट में सोलह आठ सौ के आसपास आई थी तब मैंने आपको बोला था कि आप दस परसेंट पैसा लगा सकते हैं। ऐसे ही आप और भी अपना नीचे के टाइम पे एक पॉइंट्स बना सकते हैं। जैसे अगर मार्केट 16,000 आती है तो आप एक कुछ पैसा invest कर सकते हैं। ऐसे करके आप यहां पर invest करने के बारे में सोचिए। लेकिन 2022 बहुत टफ ईयर रहने वाला है, तो इस टाइम पे ऐसा कोई भी टाइम नहीं होगा जब आप अपना सारा पैसा मार्केट में लगा सकें। एटलीस्ट जब तक मार्केट 15,000 14,000 तक नहीं जाती है तब तक आपको पेशेंस रख के थोड़ा-थोड़ा पैसा invest करना है। और आपको एक चीज हमेशा याद रखनी है, आप Stock market में लॉन्ग टर्म के लिए आए हैं, 2 4 6 महीने के लिए नहीं आए हैं। एटलीस्ट जो लोग मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, क्योंकि मैं सिर्फ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग की बात करता हूं, तो अगर आप लॉन्ग टर्म से आए हैं तो अगर मार्केट 1-2% ऊपर भी चला जाता है तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अगर आप mutual funds में एसआईपी कराते हैं, अपनी एसआईपीज को ऐसे ही चलने दीजिए, उसमें कोई चेंज मत कीजिए। और जो लमसम का आपका पार्ट है उसको आपको ट्रांचेस में invest करना है, छोटा-छोटा invest करना है। हर 1-2% करेक्शन पे ना तो आपको डरने की जरूरत है और ना आपको फर्दर invest करने की जरूरत है। अगर आप मेरी बात करेंगे, मैं इस वक्त लगभग 10% कैश लेके अपने पास बैठा हूं और मैंने ये सोचा है कि मार्केट अगर 15,000 पे जाएगी तो वो मैं एक साथ मार्केट में लगा दूंगा, अगर नहीं जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं है, मेरा ऑलरेडी काफी पैसा मार्केट में लगा हुआ है, वो पैसे पे मुझे रिटर्न्स मिलती रहेगी। तो ऐसी सोच से आप मार्केट में दोनों तरफ रह सकते हैं। आपने ऑलरेडी invest भी कर दिया है और अगर करेक्शन आती है तो मीनिंगफुल करेक्शन आती है तो आप उसका फायदा भी उठा पाएंगे। अब दोस्तों काफी सारे लोग मुझसे पूछ रहे थे कि कौन से वो best mutual funds हैं जो इस वक्त इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छे रहेंगे। तो मैं आपको यहां पर यही बोलूंगा कि अगर आप invest कर रहे हैं mutual funds में तो सेफ होकर चलने का टाइम है ये। तो आप सेक्टोरल फंड्स को कंप्लीटली इस वक्त अवॉइड कीजिए। फ्रेश इन्वेस्टमेंट के लिए अगर आपकी कोई इन्वेस्टमेंट है उनको चलने दीजिए, एसआईपी वगैरह। लमसम में इन्वेस्टमेंट के लिए इस वक्त आप completely IT sector, pharma sector, जितने भी ये सेक्टोरल फंड्स हैं इनको थोड़ा अवॉइड करके चलें। उसके साथ साथ दोस्तों ज़्यादा रिस्क लेने वाले फंड्स को भी इस वक्त आप अवॉइड करें। पिछले छः महीने से मैं यही स्ट्रेटेजी आपको इस वक्त दे रहा हूं। थोड़ा सेफ होकर चलने की ज़रूरत है और बेस्ट है कि आप लार्ज कैप में invest करें इस वक्त। अगर आप लमसम करने के बारे में सोच भी रहे हैं, आपके पास कुछ पैसा है जो आप लमसम करना चाहते हैं, तो इंडेक्स फंड्स एक बेस्ट फॉर्म है अभी invest करने का। निफ्टी इंडेक्स फंड एक अच्छा तरीका है जिसके थ्रू आप कम रिस्क लेकर invest कर सकते हैं और मार्केट अगर ऊपर जाएगी तो आपको वहां पर फायदा भी होता हुआ दिखेगा, क्योंकि ये 2022 का जो साल रहने वाला है, मैं लगातार आपको पिछले छह महीने से बोलते हुए आ रहा हूं, जो 2022 का साल रहने वाला है ये थोड़ा इन्वेस्टमेंट के एंगल से, इक्विटी में इन्वेस्टमेंट के एंगल से थोड़ा टफ रहने वाला है। तो इसमें आपको थोड़ा कैपिटल अपना हमेशा बचा कर रखना है। तो mutual funds अगर आप लमसम के लिए सोचते हैं तो निफ्टी इंडेक्स फंड में invest करने के बारे में सोच सकते हैं। उसके साथ साथ आप कोई फ्लेक्सी कैप फंड में invest करने के बारे में सोच सकते हैं। और इस वक्त मुझे लगता है कि थोड़ा यहां पर पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड का भी एक यहाँ पर ऑप्शन आपके पास मिल जाता है। हालांकि वहां पर दिक्कत बस वो आ गई है कि फॉरेन इक्विटी में इन्वेस्टमेंट आप नहीं कर पा रहे हैं, तो वो एक थोड़ी पराग पारिक के साथ दिक्कत है। तो आप कोई और फंड ले सकते हैं जो आपको यहाँ पर फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में पसंद आता है, क्योंकि फ्लेक्सी कैप कैटेगरी जो के जो फंड्स हैं उनके पास ये एडवांटेज होती है कि वो मार्केट सिचुएशन के हिसाब से लार्ज, मिड और स्मॉल कैप कंपनीज में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो आप इन चीज़ों का ख्याल रखिए। 2022 में बहुत ज़्यादा एक साथ इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट में कोई भी पॉइंट ऐसा नहीं आने वाला है जहां पर आप एक साथ इन्वेस्ट कर सकें, क्योंकि इकोनॉमी वाइज अगर आप देखेंगे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव्स अभी नज़र नहीं आ रहे हैं। तो जो मार्केट करेक्ट हो रहा है वो बेफिजूल का करेक्शन नहीं है, ये एक ऐसा करेक्शन है जो होना था, जो बहुत टाइम से ड्यू था, जो अभी करेक्शन देखने को मिल रहा है। मार्केट में अगर आपको लंबा टिके रहना है तो एक प्रोसेस को आपको फॉलो करना पड़ेगा, एक स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी और उस स्ट्रेटेजी को फॉलो करके ही आप लॉन्ग टर्म में पैसा कमा पाएंगे Stock market से। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो से आपकी हेल्प हुई होगी। अगर ये वीडियो से हेल्प हुई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें। धन्यवाद।